नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल SECRET OF LIFE पे। आज के वीडियो में बात करेंगे dhanu rashi के लिए अक्टूबर 2022 कैसा रहने वाला है। इसमें हम बहुत सारी चीजें डिटेल में चर्चा करेंगे बहुत कम समय में, और उसके साथ साथ हम ये भी चर्चा करेंगे कि शनि की स्थिति में थर्ड फेज में भी आपके प्रॉब्लम्स कम क्यों नहीं हुए और कब तक ये कम होंगे, क्या रास्ता आपके लिए निकलेगा आने वाले समय में। वीडियो को ध्यान तक देख, लास्ट ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा, एक एक चीज अच्छे से क्लियर करने की कोशिश करूंगा। देखिए, अगर आप dhanu rashi dhanu लग्न के हैं, वेरी क्या कहते हैं उसको, जेंटल पीपल, लोग बहुत जनरली मैं इनको बहुत अच्छा इंसान ही मानूंगा, सबके लिए अच्छा सोचते हैं, विचार बुरा नहीं होता, वायलेंस में विश्वास नहीं करते, कोई भी चीज़ को बाय फोर्स करने की कोशिश नहीं करते। गुस्सा होता है इनके अंदर, लेकिन गुस्से में भी प्यार होता है। जनरली गुरु से प्रभावित होते हैं, भगवान में भी विश्वास करते हैं। साढ़े सातवीं में शनिदेव ने लाइफ को स्टक कर दिया और तीसरा फेज में जब शनिदेव मकर राशि में दो साल से चल रहे हैं, तब भी आपको रिलैक्सेशन नहीं मिली जिस तरह के रिलैक्सेशन आप चाहते थे कि लाइफ में बहुत सारी चीज़ें अच्छी हो, अच्छी नहीं हो पाई। देखिए, शनि का यही खेल है, इसलिए शनि को इतना रहस्यमयी ग्रह कहा जाता है, क्योंकि कभी-कभी ये तो दूसरे फेज में भी अच्छे रिजल्ट्स दे देते हैं, कभी-कभी तीसरे फेज में भी नहीं देते हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन की वो क्या सिचुएशन है, किस किस तरह से आपके साथ वो डील कर रहे हैं। पर एक बात श्योरली कहूंगा कि शनि थर्ड फेज में जो भी करें, जब ये साढ़े साती खत्म होगी तब तो शनि के पास रास्ता नहीं बचता, क्योंकि ये आपकी राशि पर ही प्रभाव छोड़ देते हैं जब ये तीसरा चरण भी आपको खत्म हो जाता है। तो निश्चित रूप से जनवरी 2023 से जरूर कहूंगा कि शनि के पास रास्ता नहीं बचेगा फिर आपकी राशि पर प्रभाव करने का। अभी जो प्रॉब्लम्स आ रही है उसमें आप थोड़ा सा पेशेंस रख करके चलें, जो दो चार महीना आपका बचा है, ज्यादा परेशान ना हो, क्योंकि धीरे धीरे फाइनेंशियल कंडीशन को इंप्रूव करने के रास्ते आपके लिए खुल रहे हैं, तो ज्यादा परेशान नहीं होना है। अब चलिए ग्रह स्थिति को देख लेते हैं, ग्रह स्थिति में क्या स्थिति है। देखिए, शनिदेव सबसे पहले एक अच्छी चीज जो हो रही है, तेईस अक्टूबर को यहां मार्गी हो रहे हैं। यहां जब ये मार्गी हो रहे होंगे तो क्या-क्या संभावनाएं बढ़ेंगी। फैमिली लाइफ आपकी बेहतर होने की संभावना बढ़ेगी, फाइनेंशियल कंडीशन इंप्रूव होने की संभावना बढ़ेगी, जो कि अभी शनिदेव ने डाउन करके रखा है आपका वक्री होने के कारण। उसके साथ साथ जो है पैतृक संपत्ति से अगर कहीं कुछ बनना है, मिलना है, तो वो आपको मिलने का योग बढ़ेगा जब तेईस अक्टूबर से शनि मार्गी होंगे। उसके बाद बात कर लूं मैं गुरु की। देखिए, गुरु मीन राशि में यहां बने हुए हैं, हंस योग बनाए हुए हैं गोचर से, लेकिन वक्री हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट्स नहीं कर पा रहे हैं, पर फिर भी गुरु की ये स्थिति प्रोफेशन को बेहतर करेगी अक्टूबर के महीने में। और उसके साथ साथ गुरु की दृष्टि आठवें भाव पे कष्ट परेशानियों से बचाएगी और नौवें बारहवें भाव पे गुरु की दृष्टि अच्छे कामों में ही आपका खर्च होता हुआ अक्टूबर के महीने में दिख रहा है, गलत काम में खर्च नहीं होगा। हेल्थ की बात कर लूं तो हेल्थ में देखिए शनि की दृष्टि थोड़ा सा गुरु पर है, तो आप थोड़ी रेमेडी शनि की करिएगा, हनुमान जी की आराधना वगैरह करते रहिएगा, क्योंकि उससे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आपके हेल्थ में आ सकता है। अदरवाइज लग्न पर कोई बुरा प्रभाव अक्टूबर के महीने में दिखाई नहीं दे रहा है। उसके बाद बात कर लूं देखिए सूर्य की। सूर्य जो है सत्रह अक्टूबर तक कन्या में रहेंगे और फिर ये तुला राशि में चले जाएंगे। सूर्य भाग्य होकर के टेंथ हाउस में बैठेंगे, भाग्य का साथ मिलता हुआ अच्छा खासा आपको दिखाई दे रहा है पूरे अक्टूबर के महीने में, क्योंकि टेंथ हाउस में भी ये दिग्बली होते हैं और इसमें तो ये बिल्कुल ही योग कारक हो जाते हैं। नीच के जरूर होंगे इलेवेंथ हाउस में, यहां पर नीच के होंगे, लेकिन इलेवेंथ हाउस सूर्य के लिए बहुत ही अच्छा हाउस होता है अच्छे रिजल्ट्स देने के लिए। तो टेंथ और इलेवेंथ हाउस में जो ये सूर्य की स्थिति है भाग्य के दृष्टिकोण से अच्छी स्थिति है और अक्टूबर दो हज़ार बाईस में हम भाग्य का साथ अच्छा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है मुझे आपके सूर्य के गोचर से। उसके साथ साथ बात कर लूं देखिए कैरियर प्रोफेशन की, तो बुध जो है 26 अक्टूबर तक यहां कन्या राशि में उच्च के बने रहेंगे। तो लगभग पूरे महीने बुध यहाँ रहेंगे और कुछ दिनों तक 17 अक्टूबर तक यहाँ पर बुध और सूर्य का बुध आदित्य योग भी बनेगा। तो कैरियर प्रोफेशन में ग्रोथ साफ दिखाई दे रहा है। अक्टूबर के महीने में कैरियर प्रोफेशन की स्थिति बढ़िया है, चाहे आप जॉब कर रहे हो चाहे आप बिजनेस कर रहे हो, दोनों में कंडीशन आपके लिए ठीक दिखाई दे रही है। मरकरी आपको अच्छा रिजल्ट करता हुआ अक्टूबर के महीने में दिखाई दे रहा है। तो जो भी कैरियर प्रोफेशन है उसमें ग्रोथ आपको मिल सकता है, प्रमोशन आपको मिल सकता है, बिजनेस में ग्रोथ मिल सकता है, ये सब चीजें आपके लिए ठीक है। एजुकेशन और संतान की बात करूं, देखिए राहु यहां पर बैठा हुआ है, थोड़ा सा एजुकेशन गेन करने में प्रॉब्लम अभी आपको रह सकता है, संतान के साथ थोड़ा सा मतभेद अभी रह सकता है क्योंकि राहु यहाँ फिफ्थ हाउस में है और स्पेशली 15 अक्टूबर तक मंगल वृष में रहेंगे तो प्रॉब्लम्स थोड़ा सा आप उस साइड में ध्यान दीजिएगा। लव लाइफ में थोड़ा प्रॉब्लम, थोड़ा वहां पर सामंजस्य बिठाकर चलें, चाहे आपका लव लाइफ हो चाहे संतान से जुड़ी बात हो। उसके बाद मंगल का गोचर जब यहाँ होगा तब स्थिति थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी होगी एजुकेशन को लेकर के, स्पेशली मिड महीने के बाद आपके एजुकेशन में और आपकी संतान के साथ संबंधों में, प्रेम संबंधों में थोड़ी सी फिर मिठास आएगी, वो चीज़ें ठीक दिखाई दे रही है। मैरिज लाइफ की बात कर लूँ तो अमूमन मैरिज लाइफ आपका अक्टूबर में बढ़िया दिख रहा है। मैरिज लॉर्ड आपके उच्च के बैठे हुए हैं पूरे महीने लगभग 26 अक्टूबर तक, तो मैरिज की भी स्थिति भी अच्छी दिखाई दे रही है। देखिए ये गोचर आधारित व्यवस्था है, मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर आप धनु राशि धनु लग्न के हैं तो ये गोचर आधारित व्यवस्था है, इसके साथ साथ बहुत सारी चीजें मैटर करती हैं। अब शनि का प्रभाव भी इस चीज पर डिपेंड करता है कि आपकी कुंडली में शनि किस अवस्था में बैठे हैं, तो इसको सिर्फ आधार मानकर प्रेडिक्शन आपका नहीं किया जा सकता। ये तो संभावित समस्त संभावनाएं हैं कि किस तरह से चीजें आपके लिए होती हुई दिखाई दे रही है। इसके साथ साथ शनि की कुंडली में आपकी क्या स्थिति है, बाकी नवग्रह की पोजीशन आपकी कुंडली में कैसी है, किस भाव में बैठे हैं, किस राशि में बैठे हैं, तात्कालिक मित्रता तात्कालिक शत्रुता की क्या पोजीशन है, नवमांश कुंडली की क्या पोजीशन है, उसके साथ साथ षडबल की क्या, षडबल में ग्रहों की स्थिति कैसी है, उसके साथ साथ अष्टक वर्ग की स्थिति क्या है, सारी चीजें मैटर करती है। महादशा अंतर्दशा किसकी चल रही है, ये सब कुछ मैटर करता है आपके सही प्रेडिक्शन के लिए और सही निर्णय को लेने के लिए। तो अगर परेशानी में हो या और ग्रोथ करना चाहते हो लाइफ में तो एक बार अपनी KUNDALI ANALYSIS भी जरूर दिखाइए ताकि सारी चीजें सब कुछ क्लियर हो जाए आपके लाइफ में कि कहाँ परेशानी है, किन ग्रहों से परेशानी है, क्या दिक्कत आ रही है। अगर आपको मुझसे कराना है, वीडियो डिस्क्रिप्शन में WhatsApp नंबर मिल जाएगा, आप वहां कांटेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज जहां अच्छा लगे वहां करा सकते हैं। अच्छी लगी हो वीडियो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब जो किए हुए हैं ये देख लीजिएगा कि ऑल पर आपका नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक है कि नहीं, क्योंकि वीडियोज़ आगे भी अच्छी आती रहेगी। Thank you so much.